नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में सुनिए bakul KATHA का सातवां अध्याय। bakul KATHA से संबंधित सारे अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और उसी के साथ ही साथ आपको एंड स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। आप वहां जाकर के चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सातवां अध्याय। अब तक हमने देखा कि बकुल अपने बाप और भाइयों के डर से निर्मल से बात करती थी, किंतु निर्मल की ताई उन्हें पकड़ लेती है। वह उन्हें ताना तो मारती है, पर फिर भी उसे प्यार बहुत करती है। अब आगे। ताई थी लेकिन स्नेहमयी, इसलिए कुछ एक मिनटों के बाद बोल उठती, बकुल कद्दू के फूल के पकौड़े खाएगी? क्यों नहीं क्यों, चावल की पिसान के साथ खरा खरा भुना है, ले एक तो खा। तेरा परिवार जब पहली बार इस घर में आया तो तू तब कथरी पर पड़ी रहने वाली नन्ही नादान थी। तेरी माँ कभी-कभी घूमने आया करती थी। एक दिन इसी तरह कद्दू के फूल के पकौड़े बना रही थी, कहा गरम गरम निकाल रही हूँ, थोड़े से खा ले। खाकर अवाक हो गई, बोली पिसे चावल का बड़ा इतना अच्छा बनता है, यह तो मैं जानती ही नहीं थी। दाल पीसकर बनता है यही मालूम था। बकुल के वैसे एक आवेग कंपित मुहूर्त में चील झपट्टा मारकर उसे छीन लाती और ऐसी ही आलतू फालतू बातें कहती रहती ताई। कुछ खिला भी देती आखिर तक, और बकुल को उसके घर के दरवाजे तक पहुंचा आती और अंत में एक बार कहती, अब तेरे बाप को ही पकड़ना होगा। जवान लड़की सूनी मांग लिए यहाँ वहाँ डोलती फिरती है, घर गृहस्थी में ध्यान नहीं देती और बाप स्त्री के शौक में भूसी की आग सा जलता घुलता रहेगा, यह तो उचित नहीं। बकुल मर्म से भर जाती, लज्जा से लाल हो जाती, सिर नहीं उठा सकती। उस माथा नवाए चेहरे की ओर ताक, ताक कर अनामिका देवी को फिर लगा, बेचारी जो पीड़ा ताई जी उचित नहीं से देती उसकी जलन सहज ही नहीं जाती। बकुल का पद चिन्ह इसलिए दिनों तक फिर उस घर की चौखट पर नहीं पड़ता। समस्त आवेग आकांक्षा को दबाकर बकुल अपनी पढ़ाई लिखाई की दुनिया में डूबे रहने की कोशिश करती, किंतु वह तपस्या कब स्थायी होती। एक दुर्निवार आकर्षण मानो उसे घर की ओर खींचता रहता। इसके अलावा उस घर में रास्ते की ओर जो खिड़की है वहां से एक उदास उदास सा मुखड़ा विनती के इशारे में तपस्या भंग कर ही छोड़ता। सोचकर हंसी आती है। एक मर्द बच्चा प्राय एक भीरू लजीली लड़की की भूमिका में अपने को रख देता था। विनती भरी आंखों की उस पुकार को बकुल टाल नहीं सकती थी। वह फिर किसी बहाने किसी दिन उस घर के दरवाजे पर जा खड़ी होती। बकुल का वह बहाना बिल्कुल बहाने जैसा नहीं होता, इसलिए आसानी से पकड़ में आ जाता कि बहाना है। परंतु अबोध बकुल और उसका अबोध प्रेमी दोनों ही सोच लेते कि बड़ों की आंखों में खूब धूल झोंकी है।
जैसे एक दिन के बाद बाप की हफनी जैसी हुई है, उन्हें होम्योपैथी पर आस्था है। रास्ता और बगल का के मकान का निर्मल किसी अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर का नाम जानता है। यह क्या मामूली बहाना है? सो बकुल मज़े में निर्मल की माँ से जाकर पूछ सकती है, चाची जी निर्मलदा घर में है? पिताजी कह रहे थे निर्मलदा किसी होम्योपैथिक डॉक्टर, मतलब उनकी अपनी फिर जरा निर्मल नाम का उच्चारण साफ साफ करना पड़ता जैसे और कुछ नहीं। मानो मानो उस नाम के उच्चारण में उसका गला नहीं कांपता, भीतर से भैसा नहीं लगता। लेकिन निर्मल की माँ बड़ी भली है, सरल चित्त की है। बचपन से परिचित ये दोनों फिर किसी नए परिचय से नए हो उठ सकते हैं, ऐसी संभावना उनके दिमाग में नहीं आती। और यह भी नहीं सोच सकती कि उनका यह भला लड़का और पड़ोस की यह निर्भय लड़की उनसे ऐसी चाल खेल सकते हैं। लिहाजा खिड़की से आंखों के संकेत पर विभ्रांत सी होकर आई बकुल उनके सामने धड़ल धड़ल्ले से कह सकती थी, चाची जी निर्मलदा घर में है? चाची जी को एक आदत पड़ी है, हमेशा टाट का आसन बुनने की। इसलिए वह गृहस्थी के कामकाज के बीच बीच में अपनी प्रखरा जेठानी और मुंह जोर ननद की नज़र बचाकर टाट का आसन लिए बैठ जाती। आसन की बुनावट से नज़र उठाए बिना ही उन्होंने जवाब दिया, निर्मल अभी अभी तो था, है शायद उसके पढ़ने के कमरे में, देखो तो जाकर, तुम्हारे पिताजी की तबीयत फिर खराब हो गई। हम्म आह, तेरी माँ गुजर जाने के बाद से ही वह अवस्था हुई। वह शायद अब बचेगा नहीं। जा देख कौन डॉक्टर, क्या पता हमारे अनादि बाबू तो। तब तक बकुल हवा वह निर्मल के पढ़ने के कमरे में पहुंच गई, यानी तीन तल्ले की छत्ते की बरसाती पर। किंतु जाकर क्या बकुल अपने प्रेमी के सीने से जा लगती या कि निबिड़ सानिध्य का स्वाद लेती? कुछ नहीं, कुछ नहीं। इस युग के लड़के लड़कियां उस युग के पंछा प्रेम की तुलना शहरी गवाले के दूध से करते हैं। मसलन उस दिन की ही बात लीजिए। हाफते हुए आकर बकुल ने कहा, मुझे कहना पड़ा कि बाबूजी की हफनी का फिर बढ़ गया है, उस पाप में से मुझे हफनी हो गई। निर्मल ने आगे बढ़कर उसका हाथ नहीं भी नहीं पकड़ा। उसने कृतज्ञता भरी दृष्टि से ताककर कहा, किससे कहा? कहा चाची जी से। झूठ बोलने का यह पाप तुम्हारे कारण लगा। निर्मल के चेहरे पर अप्रतिभ छा। ऐसा झूठ भी क्या कहा, मौसा जी तो हफनी से कष्ट ही तो पा रहे हैं। बकुल निर्मल की माँ को चाची जी कहती है, निर्मल की ताई को ताई जी। पर निर्मल किस तरह बकुल की माँ को मौसी और पिता को मौसा जी कहता था क्या जाने, लेकिन कहता वही। बुलाया क्यों जा रहा था? यूं ही भेंट मुलाकात तो अब होती ही नहीं, लेकिन लाइब्रेरी से लाइब्रेरी से सुरेंद्र मोहन मुखोपाध्याय की नई किताब लाकर रखी हुई है। बकुल ने उत्साह से कहा, कहाँ है? दूंगा, पहले जरा बैठोगी तो। बैठकर क्या होगा? यूं ही, बस यूं ही। आप नहीं जा सकते श्रीमान। मैं? निर्मल ने बोध करते हुए कहा, बाप रे, तुम्हारे बड़े भैया की सुर्ख आंखें देखते ही मेरी नसों का खून बर्फ हो जाता है। मेरी ओर कैसे ताकते हैं वे। बड़े भैया तुमसे क्या इतने बड़े हैं कि उनसे इतना डर? बाबूजी तो कुछ नहीं कहते, माँ तो तुम्हें कितना। हाँ, मौसी जी तो कितना प्यार करती थी, जाने से कितनी खुश होती थी, लेकिन बड़े भैया मतलब अधिक बड़े नहीं होते, वे भी खौफनाक आदमी हैं। उनका पुलिस अफसर होना भी उपयुक्त पेशा होता। और मुझ पर ही जैसे सारा आया, बुआ और ताई के सामने पड़ जाने पर। ऐ, आज तो नहीं पड़ी? नहीं। ताई जी शायद पूजा घर में और बुआ रसोई में। सच, उन लोगों के कारण तुम्हें निर्मल ने उदासी भरी उस सांस ली। बकुल की आंखों में आवेग की छाया उभर आई। बकुल ने आहत अभिमान के स्वर में कहा, सच, उन लोगों के कारण तुम्हें कहकर निश्वास लेने से ही सब चूक गया। क्यों, क्या करूँ कहो? ठीक है, मैं अब नहीं आऊँगी। नहीं नहीं सोना, मेरी इतनी बड़ी, मुझे इतनी बड़ी सजा मत दो। बस प्रेम संबोधन की दौड़ यहीं तक। और प्रेमालाप का नमूना भी तो लाइब्रेरी की किताब और कोई आ रहा है या नहीं इतने में ही सीमित। कोई आए भी तो कोई दृश्य तो नहीं देखेगा, फिर भी डर डर डर, प्रेम का मतलब ही तो डर। बार बार लगता है शायद कोई पीछे आकर खड़ा हुआ। बार बार लगता है घर में खोज हुई नहीं कि चोरी पकड़ी जाएगी। बकुल निर्मल के यहाँ गई है। चोरी पकड़े जाने के साथ यह भी पता चल जाएगा कि वह बहाना ही बहाना है। बाबूजी कहेंगे, कहाँ, मैंने तो निर्मल के पास जाने को नहीं कहा, मैंने तो सिर्फ यह कहा था कि निर्मल के यहाँ तो बड़ी बड़ी बीमारी में भी होम्योपैथी दवा चलाते हैं। और बड़े भैया कहेंगे, उसके घर किस लिए गई, उसके यहाँ वहाँ क्या ज़रूरत है, इतनी बड़ी लड़की इतनी आज़ादी काहे की, फिर भी बिना आए भी तो रहा नहीं जाता। लेकिन इस घर के में आमने सामने कोई यह नहीं कहता कि क्यों आई हो, यहाँ इतनी बेहयाई है कैसे। पर यहाँ तो हर जगह कानाफूसी। यदि ताई जी ना भी आ धमके तो भी सीढ़ी से उतरते समय किसी न किसी से तो भेंट हो ही जाएगी, या शायद बुआ से ही। और बुआ भवे सिकोड़ कर कहेगी, बकुल कब आई? बकुल को कहना पड़ेगा कुछ ही देर पहले। थी कहाँ, देखा तो नहीं। निर्मल दा ने लाइब्रेरी की एक किताब देने को कहा था। ओह किताब, उसके लिए भतीजे को भी, भी तो भेज सकती थी। बाप को यह बीमारी और तू बड़ी लड़की किताब के लिए उसे छोड़कर। और फिर हफ्ते हफ्ते तीन तल्ले की छत पर जाना। निर्मल था घर में? हाँ। गले में मरुभूमि और आंखों के सामने अगाध समुद्र, फिर भी उस गले को गीला करके कहना पड़ता, हाँ यह रही किताब। नावल नाटक? जी नहीं, कहानी। हाँ वह एक ही बात है, इस उम्र में कितना नावल नाटक ना पढ़ना ही तो ठीक है। बिटिया, यह केवल माथे में कुचिंता की आने की जड़ है। यह तो बाप ध्यान ही नहीं देता, नहीं तो समय पर ब्याह कर देने से अभी तक दो बच्चे की माँ हो जाती। फिर उपदेश, ऐसी भाषा। इसलिए बकुल सोचती, इसी छत से उस छत तक अदृश्य होकर यदि उड़ कर जाया जा सकता। प्रभात मुखर्जी के मन के जैसा मीत, बहुत खूब, सच, बड़ी इच्छा होती है सपने में कोई जड़ी मिल गई जिसे माथे से छुआते ही गायब हो जाया जा सके। हम दोनों अपने अपने माथे से छुला लें, फिर भी मजे में से सबके सामने ही बातें करते रहें। हठात डरपोक निर्मल एक साहसिक काम कर बैठा। सामने वाली का एक हाथ पकड़कर धीरे से हंसकर बोला, अदृश्य हो सकने पर क्या केवल बातों में ही छोड़ दूंगा? आ धत, और उस धत के साथ ही हाथ छुड़ा लिया।
छत से छत पर डालने वाली एक सीढ़ी होती तो बड़ा अच्छा होता, जासूसी कहानियों में डोरी की सीढ़ी वीढ़ी जैसी। हाँ, ऐसी ही सारी बातें। लेकिन दुराह पद की यह चिंता क्यों? यह दो में से किसी को पता नहीं। भेंट होना ही जैसे अंतिम बात हो। बकुल अनामिका देवी की इस युग की भतीजी की तरह बोल उठने की कल्पना भी नहीं कर सकती थी। पहले मन को दृढ़ करो कि घर राय के खिलाफ ब्याह कर सकोगे, ब्याह करके पत्नी को रानी की तरह रख सकोगे, तभी प्रेम की बोली बोलने आना। बकुल का युग दूसरा था। बकुल लड़की भी और ज़्यादा दूसरे टाइप की थी, इसलिए उसे अभिमान नहीं था, अभियोग नहीं था, केवल प्रेम था, यानी ग्वाले के पंछाहा दूध जैसा प्रेम। बकुल ने कहा, कहाँ है किताब दो, मैं भागूं। आई नहीं कि भागू भागूं तो क्या करूँ वाह, अगर जाने ना दूँ रोक रखूं। इस बड़ी हिम्मत है, रोक कर करोगे क्या? रोक कर करोगे क्या? कुछ नहीं, यूं ही। रोमांचक घड़ियों को निर्मल इसी तरह से व्यर्थ करता था, क्योंकि इससे ज़्यादा उसमें हिम्मत ही नहीं थी। उस लड़के की ओर ताक कर भी ममता होती थी अनामिका देवी को। कहने को जी होता बेचारा, लेकिन उस दिन उस बेचारी को भी रिहाई नहीं मिली। किताब हाथ में लिए जो ही कमरे के बाहर आने लगा, ताई जप माला हाथ में लिए सामने खड़ी। हाय राम, यह क्या बकुल, तू यहाँ है? उधर तेरे यहाँ से ओ किताब लेने आई थी क्यों? हाँ, मुझे क्या पता था, नहीं तो तेरे भतीजे से कह देती, मैं देखने आई कि छत साफ है या नहीं, कल थोड़ी सी बड़ी डालनी है। ताई कल बड़ी डालेगी, इसलिए जप माला लिए आज दौड़ी आई है, यह देखने की छत साफ है या नहीं। और भतीजा, यह बात बिल्कुल कल्पित भी हो सकती है। यह तो मालूम ही है कि बकुल घर जाकर वेरीफाई नहीं करेगी, या सच भी हो सकती है। बड़े भैया को जैसे ही पता चला कि बकुल घर में नहीं है, चार को भेज दिया। कलकत्ते के दक्षिणी इलाके में राजेंद्र लाल स्ट्रीट के बिल्कुल रास्ते पर उम्र की छाप लिए इस मकान के दुतल्ले पर सबकी ढंग से लंबे बरामदे की ऊंची दीवार की सीढ़ी के बिल्कुल सामने चौड़े फ्रेम में बंधा जो मुखड़ा चमकता है, वह मुखड़ा इस मकान के मूल स्वामी स्वर्गीय प्रबोध चंद्र मुखोपाध्याय का है। चारों ओर खुली जमीन के बीच सस्ते में जमीन खरीदकर उन्होंने ही यह मकान बनाकर सम्मिलित परिवार का मोह बंधन तोड़कर यहाँ अपनी अलग गृहस्थी बसाई थी। वर्तमान मालिक लोग अर्थात प्रबोध चंद्र के पुत्र तथा उनके वयस्क पौत्रगण अब जरूर प्रबोध चंद्र की दूरदर्शिता के अभाव को धिक्कार देते हैं, क्योंकि उस परती पड़ी जमीन में से सस्ते में और दो चार कट्ठा खरीद कर रख लिया होता तो आज बाजार में उसी को बेचकर लाल हो जाया जा सकता था। किंतु अदूरदर्शी प्रबोध चंद्र ने केवल जरूरत भर जमीन खरीदकर यूं ही बिना किसी प्लान के केवल एक ही मकान बनाकर अपना कर्तव्य पूरा कर लिया था।